आप सभी का हमारे चैनल गवर्नमेंट जॉब्स में स्वागत है। जॉब से एडमिट कार्ड, रिजल्ट, स्कॉलरशिप से जुड़ी सभी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
आज इस वीडियो में हम आपको इन्फॉर्मेशन देने जा रहे हैं SSC CHSL notification के बारे में। जो सभी कैंडिडेट SSC से रिलेटेड जॉब्स में अप्लाई करना चाहते हैं और इसके लिए एलिजिबल है, वो सभी कैंडिडेट SSC CHSL recruitment की नोटिफिकेशन में अप्लाई कर सकते हैं इसके लास्ट डेट से पहले। सभी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी पूरी जानकारी को चेक करने के लिए हमारे इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए। इसकी पूरी जानकारी जानने के लिए चलते हैं हमारी वेबसाइट gayatrijobs.com पे। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर SSC CHSL recruitment की लेटेस्ट नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दी है। जो सभी कैंडिडेट्स SSC CHSL से रिलेटेड जॉब्स में अप्लाई करना चाहते हैं, वो सभी कैंडिडेट्स हमारी वेबसाइट के ज़रिए इसके एप्लीकेशन फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। हमने अपनी वेबसाइट में SSC CHSL के सिलेबस और एग्जाम पैटर्न से जुड़ी भी एक डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड करवाई है। सभी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स इस डायरेक्ट लिंक के जरिए SSC CHSL के सिलेबस और एग्जाम पैटर्न की PDF को चेक कर सकते हैं और इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर LDC, JSA, data entry operator और अदर वैकेंट सीट्स के लिए नोटिफिकेशन 19 जनवरी 2019 को रिलीज़ कर दिया है। जो सभी इन वैकेंट सीट्स के लिए एलिजिबल हैं और इसमें अप्लाई करना चाहते हैं, वो सभी कैंडिडेट्स हमारी इस वेबसाइट के ज़रिए 19 जनवरी 2019 से 18 फरवरी 2019 तक इसके एप्लीकेशन फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। हमने अपनी वेबसाइट में आपको एक डायरेक्ट लिंक भी प्रोवाइड करवाया है। सभी कैंडिडेट्स इस डायरेक्ट लिंक के ज़रिए स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की सभी लेटेस्ट जॉब्स की कंप्लीट नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं। इस रिक्रूटमेंट में टोटल 3259 वैकेंट सीट्स हैं LDC, JSA, postal assistant और सॉर्टिंग असिस्टेंट और DEO की पोस्ट के लिए। इस रिक्रूटमेंट में कैंडिडेट्स का selection process CBT exam, test of descriptive और टाइपिंग बेस्ड टेस्ट और स्किल टेस्ट के बेस पे करवाया जाएगा। इस रिक्रूटमेंट में अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट्स के पास 12th class pass और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन की मार्कशीट और डिप्लोमा होना चाहिए। और जो सभी कैंडिडेट्स इस रिक्रूटमेंट में फाइनली सेलेक्ट हो जाएंगे, उन सभी कैंडिडेट्स का पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट और DEO की पोस्ट के लिए पर मंथ का सैलरी स्केल ₹5,200 से ₹20,200 तक रहेगा, प्लस ग्रेड पे 1,400 के साथ। LDC और JSA की पोस्ट के लिए कैंडिडेट्स का पर मंथ का सैलरी स्केल ₹5,200 से ₹20,200 तक रहेगा, प्लस ग्रेड पे 1,900 के साथ।
इस रिक्रूटमेंट में अप्लाई करने के लिए कैंडिडेट्स की एप्लीकेशन फ़ीस 100 रुपीज़ है, जो कि आप net banking, master card, Visa card, Maestro credit और डेबिट कार्ड के द्वारा भी डिपॉजिट करवा सकते हैं। और इस रिक्रूटमेंट में applied women, schedule caste, schedule tribe, person with disability और एक्स सर्विसमैन एप्लीकेंट्स की एप्लीकेशन फ़ीस निल है। इस रिक्रूटमेंट में अप्लाइड कैंडिडेट्स की मिनिमम एज 18 ईयर्स और मैक्सिमम एज 27 ईयर्स तक होनी चाहिए। और जो सभी कैंडिडेट्स SSC CHSL notification में अप्लाई करना चाहते हैं और इससे रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन को चेक करना चाहते हैं, वो सभी कैंडिडेट्स इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करके चेक कर सकते हैं। इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है www.ssc.nic.in। इनकी इस ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करने के बाद होम पेज पर दिए हुए नोटिस टैब में दिए हुए CHSL tab को सेलेक्ट करके वहाँ पर दी हुई notice combined higher secondary level 10+2 examination link पर क्लिक करके सभी कैंडिडेट्स इस रिक्रूटमेंट की पूरी जानकारी को केयरफुली रीड करके इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और हमने अपनी वेबसाइट के लास्ट में भी आपको कुछ डायरेक्ट लिंक्स प्रोवाइड करवाई हैं। आप इन डायरेक्ट लिंक के जरिए भी इसकी पूरी जानकारी को चेक करके इसके एप्लीकेशन फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं। और सभी कैंडिडेट्स इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी सभी करंट अपडेट्स को चेक करने के लिए हमारी इस वेबसाइट पर लगातार विजिट करते रहिए। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.